Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो यार जब से ये नोटिफिकेशन आई है कि TISS इस साल से CUET PG को एक्सेप्ट करेगा, तब से बच्चों के अंदर एक क्यूरियोसिटी है, एक पैनिक है कि सर CUET PG क्या होता है। सो आज की वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं कि CUET PG यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम क्या होता है, Exam Pattern क्या है, फुल डिटेल्स क्या है, यूनिवर्सिटीज कौन-कौन सी है, इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें TISS की नोटिफिकेशन की, तो ये जो TISS की नोटिफिकेशन आई है इसके अंदर इन्होंने ये क्लियरली बोल दिया है कि जो CUET PG है ये सिंगल विंडो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है for all post graduate students जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज या other participating organisations including state universities, deemed to be universities या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं। तो इसीलिए जो इनके सारे ही एमए वाले जो कोर्सेज थे उसके अंदर जो ये एडमिशन करेंगे इस साल, अब ये TISS नेट के थ्रू नहीं होगा, ये करेंगे CUET PG के थ्रू, एक्सेप्ट इनके टू कोर्सेज जो कि इनके सबसे फ्लैगशिप कोर्सेज बच्चे, अ, टारगेट करते हैं, वो है एक H R M and L R labour relations और दूसरा O D C L organisation development change leadership, जिसके अंदर एडमिशन कैट स्कोर के बेसिस पे होगा। तो जिन प्रोग्राम्स में P-, CUET PG के बेसिस पे एडमिशन होना है, अब उनके बारे में हम एक एक करके बात करते हैं कि CUET PG बेसिकली है क्या। तो फ्रेंड्स अगर हम पिछले साल की टाइमलाइन से बात करें तो ये जो फॉर्म की सबमिशन शुरू होती है, पीजी लेवल का ये जो एग्जाम होता है जिसको एनटीए करवाता है, वो मार्च, मिड मार्च से शुरू होता है एंड मिड अप्रैल तक चलता है। एक महीने का टाइम इसके अंदर चल, आपको मिलता है और उसी के अंदर आपको इसकी फी भी पे करनी होती है। जो एप्लीकेशन फी होती है वो जनरल कैंडिडेट्स के लिए थाउजेंड रुपीज होती है, लेकिन जितने भी आप एडिशनल पेपर्स देना चाहोगे उसके अंदर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज पे करने पड़ेंगे। उसी तरह ओबीसी एनसीएल की एट हंड्रेड रुपीज है, एससी एसटी की सेवन फिफ्टी है, पीडब्ल्यूडी की सेवन हंड्रेड है। एक कोई भी एप्लीकेंट तीन पेपर्स के अंदर अप्लाई कर सकता है by paying the application fee जो यहाँ पे मेंशन्ड है। अगर फर्दर वो अप टू सेवन पेपर्स में अप्लाई कर सकता है ये फाइव हंड्रेड रुपीज की फी पे करके, तो यानी कि तीन पेपरों तक आप इसके थ्रू अप्लाई कर सकते हो। और उसके बाद अगर आप टोटल सात पेपर्स में अप्लाई करना चाहते हो तो ये वाली फी पे करके आप अप्लाई करना चाहते कर, कर सकते हो, जिसके बेसिस पे आप एडिशनल एग्जाम्स के लिए, एडिशनल कोर्सेज के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिससे कि आपके चांसेस और ज्यादा डाइवर्स कोर्सेज में हो सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब CUET PG है क्या, इसके बारे में भी हम बात कर लें। तो ये जो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है, ये एक कॉमन प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, इक्वल अपॉर्चुनिटीज देता है कैंडिडेट्स को अक्रॉस द कंट्रीज। अब ऐसा नहीं है कि हर PG लेवल पे यूनिवर्सिटी को अलग-अलग एग्जाम कंडक्ट करना है, हर एक का एडमिशन प्रोसेस अलग-अलग है, नहीं, सबको यूनिफॉर्म करके CUET PG के अंदर लाया गया है। स्पेशली दोस्त जो नॉर्थ ईस्ट या रूरल एरिया से या रिमोट एरिया से आते हैं, ताकि वो इस्टेब्लिश कर सके better connect with the university. तो ये जो सिंगल एग्जामिनेशन है कैंडिडेट्स को वाइडर आउटरीच देता है to be a part of admission process for various universities. और जो ये CUET PG है ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही है जो कि दो शिफ्ट में कराया जाता है। और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज इसमें पार्टिसिपेट करती हैं इनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम बात करें कि मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर क्या रहता है, तो मीडियम इंग्लिश एंड हिंदी यानी कि बाइलिंगुअल दोनों रहता है। और जो साहित्य पेपर्स है उनके लिए एक अलग इंफॉर्मेशन बुलेटिन है। और एक चीज इन्होंने ये भी बता दी है that the correctness of the questions in all the question papers except languages English version को फाइनल माना जाएगा एंड साहित्य पेपर को डोमेन में माना जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर अब हम बात करें कि पेपर पैटर्न क्या है, तो पेपर पैटर्न मेजरली जो है वो 25-75 में डिवाइडेड है। बट अब किस तरीके से 25-75 होगा ये डिपेंड करेगा कि आप कौन से कोर्सेज में अप्लाई करना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप ह्यूमैनिटीज के कोर्सेज में अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पेपर कोड्स अलग हैं, आप साइंस में अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पेपर कोड्स अलग हैं, और आप कॉमर्स में अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पेपर कोड्स अलग हैं। तो जो भी आपका पेपर पैटर्न होगा वो डिटरमाइन होगा इन पेपर कोड्स के ऊपर। तो आपको इनके इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जाके देखना पड़ेगा कि आप कौन से पेपर्स में अप्लाई करना चाहते हो, कौन से कोर्सेज में अप्लाई करना चाहते हो। मान लीजिए कोई बच्चा इस वाले पेपर कोड के किसी एग्जाम में पार्टिसिपेट करना चाहता है तो उसको पार्ट ए में 25 क्वेश्चंस हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज के मिलेंगे और पार्ट बी में डोमेन मिलेगा। लेकिन मान लीजिए कोई इन वाले पेपर कोड्स में अप्लाई करना चाहता है तो उसमें पार्ट ए में 25 क्वेश्चंस में हिंदी इंग्लिश तो है ही है, इसके अलावा maths, quantitative skills and analytical skills भी हैं, और पार्ट बी के अंदर डोमेन नॉलेज क्वेश्चंस हैं। तो आप एक बात बेसिक मान सकते हैं कि जो ये 75 क्वेश्चंस है ये बेसिकली डोमेन स्पेसिफिक हैं। तो जिन भी आप कोर्सेज में अप्लाई करना चाह रहे हो उनके डोमेन बेस्ड आपको 75 क्वेश्चंस ये पूछे जाने हैं जो पार्ट बी में है। पार्ट ए वेरी करेगा आप कौन से कोर्स में अप्लाई कर रहे हो। तो इसके अंदर टोटल जो है कैंडिडेट्स मैक्सिमम 20 पेपर कोड्स के लिए अप्लाई कर सकता है। हर एक क्वेश्चन पेपर के अंदर 100 एमसीक्यूज होने वाले हैं and candidate has to choose the language Hindi और English at the time of registration. इसको आप बाद में चेंज नहीं कर सकते। एंड इन केस कोई लैंग्वेज पेपर है पार्ट बी में तो वो उसी स्पेसिफाइड लैंग्वेज के अंदर कंडक्ट किया जाएगा।
अगर अब हम मार्किंग स्कीम के बारे में बात करिए तो हमें समझ आ गया कि 100 क्वेश्चंस होते हैं। हर एक क्वेश्चन के अंदर प्लस फोर आपको दिए जाते हैं करेक्ट करने के, हर एक क्वेश्चन का प्लस फोर मार्क्स होते हैं। इनकरेक्ट करने के वन मार्क डिडक्ट किया जाता है और जो भी क्वेश्चन आप छोड़ देते हो उसके लिए कोई भी मार्क आपका डिडक्ट नहीं किया जाएगा। तो यानी कि आप मान सकते हैं प्लस फोर करेक्ट करने के, माइनस वन इनकरेक्ट करने के और जीरो अनअटेम्प्टेड अगर आप छोड़ देते हो तो ये इसकी मार्किंग स्कीम रहती है। अगर फ्रेंड्स हम एज लिमिट के बारे में बात करें तो CUET as an exam देने की कोई एज लिमिट नहीं है। कोई भी एज का स्टूडेंट इसके अंदर अप्लाई कर सकता है, लेकिन आप जिन जिन कोर्सेज में यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करना चाह रहे हो, अगर वहां पे कोई एज लिमिट है तो आपको उसी एज लिमिट को कंसिडर करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप डीयू के किसी एक पर्टिकुलर कोर्स में अप्लाई करना चाह रहे हो तो आपको CUET की एज लिमिट नहीं देखनी, आपको डीयू के जाके उस पर्टिकुलर कोर्स की एज लिमिट देखनी है कि क्या कोई एज लिमिट है। एज लिमिट है तो वो मैटर करेगी, अगर एज लिमिट नहीं है तो आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। सो, ये भी लिखा है कि एज दी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो हर यूनिवर्सिटी का यूनिक हो सकता है। तो आपको एलिजिबिलिटी CUET की तो देखनी है, इसके अलावा जिन जिन यूनिवर्सिटीज में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो, जिन जिन यूनिवर्सिटीज में आप अप्लाई करना चाहते हो, उनकी भी आपको एलिजिबिलिटी देखनी होगी और उनकी भी एलिजिबिलिटी को आपको कंप्लीटली सेटिस्फाई करना होगा, तभी वो यूनिवर्सिटीज आपको एक्सेप्ट करेंगी। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कि ये एग्जाम कब होता है, तो अगर हम पिछले साल का शेड्यूल देखें तो दो फेजेस के अंदर ये एग्जाम हुआ था। फेज वन जून के अंदर आप देख सकते हो पांच तारीख से लेके ऑलमोस्ट सत्रह तारीख तक हुआ था, जिसमें 8.3 लाख कैंडिडेट्स थे। और अगर फ्रेंड्स हम फेज टू के बारे में बात करें तो ये 22 जून से लेके 6 जुलाई के बीच में कंडक्ट हुआ था, जिसमें अप्रोक्सीमेटली 46,000 स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे। और आप ये भी देख सकते हैं कि CUET PG के अंदर about four lakh fifty eight thousand seven hundred seventy four unique registered candidates थे, जिन्होंने eight lakh seventy seven thousand four hundred ninety two test के अंदर अप्लाई किया था। एंड टोटल 197 यूनिवर्सिटीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, यानी कि जिसमें 39 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, 45 स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज हैं, 10 गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं and private and deemed to be universities भी 103 हैं जिन्होंने इसके स्कोर को एक्सेप्ट किया था। तो अगर फ्रेंड्स हम बात करें, आप देख सकते हो total number of candidates four lakh fifty nine thousand थे एंड नंबर ऑफ टेस्ट जो थे वो एट लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड थे, जिसमें मेल कैंडिडेट्स टू लाख नाइन थाउजेंड थे, female candidates two lakh forty nine thousand थी जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया एंड टोटल 179 यूनिवर्सिटीज थी जिन्होंने इसके स्कोर को एक्सेप्ट किया है। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज की जिन्होंने एक्सेप्ट किया, तो आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट 140 की लिस्ट तो आपकी स्क्रीन के सामने ही मैं एक एक करके दिखा सकता हूं। आप देख सकते हो digital university Kerala, graphic era university Dehradun, Dehradun की यूनिवर्सिटी है, हल्द्वानी की, सिक्किम की, गुजरात की बीएमएल मुंजाल यूनिवर्सिटी। उसके अलावा आप देख सकते हो पूरी लिस्ट आपके सामने है। Central university Andhra Pradesh, south Bihar, Gujarat, Haryana, Himachal, Kashmir, Kerala, Odisha, Punjab, Rajasthan, Tamil Nadu, Sikkim university, north east university, Mahatma Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय, B M Bhimrao Ambedkar school of economics university, ऐसे करके बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, अराउंड 190 यूनिवर्सिटीज हैं जो वेरियस पोस्ट ग्रेजुएट एग्जाम्स के लिए CUET PG के स्कोर को एक्सेप्ट करती हैं। ये कंप्लीट लिस्ट आपको एनटीए की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कि आप कौन-कौन से कोर्सेज में अप्लाई कर सकते हो, तो बहुत बहुत सारे कोर्सेज हैं, जितने भी पीजी लेवल के कोर्सेज इन सारी यूनिवर्सिटीज के अंदर हैं उनके अंदर आप CUET PG के लिए अप्लाई कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कुछ कोर्सेज मैं आपको बताता हूं जो कि इनकी वेबसाइट पे मेंशन्ड है। For example agriculture business management, B Ed, B Ed languages, economics, general LLB, LLM जैसे courses, M Ed, M A education, physical education, public health, yoga, hospital management. इसके अलावा अगर हम साइंस में बात करें तो agro forestry, microbiology, biochemistry, computer science, chemistry, botany, geology, forensic science, horticulture, material science, mathematics, MPT, इसके अलावा plant biotechnology, soil science, atmospheric science, animal science, ये कुछ ऐसे मास्टर्स लेवल के कोर्सेज हैं जिसमें आप CUET के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा ह्यूमैनिटीज के बारे में अगर मैं बात करूं तो anthropology, applied arts, arts and aesthetics, dance, उसके बाद fine arts, geography, history, music, painting, philosophy, plastic arts, pottery and ceramics, theatre, music, Rabindra Sangeet, इसके अलावा भी बहुत बहुत सारे कोर्सेज हैं जो उन सारी यूनिवर्सिटीज में होते हैं पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे, जिनको आप CUET PG के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स हम सिलेबस के बारे में बात करें तो सिलेबस जो इसका है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। एक तो ये कॉमन सिलेबस है, ये कंप्लीट सिलेबस आपको एनटीए की वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा। तो ये तो आपको कॉमन सिलेबस अप्लाई करना होगा जिसको आपको करना होगा। इसके अलावा आप जिस भी डोमेन स्पेसिफिक में अप्लाई करना चाह रहे हो, चाहे वो ह्यूमैनिटीज है, लैंग्वेजेस है, एमटेक है या साइंस है, उनके जो डोमेन स्पेसिफिक जो सिलेबस है हर एक एग्जाम का, चाहे बीकॉम है, चाहे एलएलएम है, चाहे बीएमए है, उसके बाद बीकॉम के बाद एमकॉम है, उन सब का सिलेबस आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा एनटीए की। यहाँ पे जाके आप उसको एक्सेस कर सकते हो और अपने डोमेन के लिए प्रिपेयर करना शुरू कर सकते हो। डोमेन के अंदर जनरली वो ही पूछा जाता है जो आपको आपकी ग्रेजुएशन के ड्यूरेशन में पढ़ाया गया होता है।
इसके अलावा कोई भी बच्चा जिसको एडिशनल डिटेल्स चाहिए, नोटिफिकेशंस चाहिए, वो सून TISS की वेबसाइट पे आ जाएगी, तो आपको TISS की वेबसाइट फॉलो करनी है। TISS की वेबसाइट के ऊपर ही सारी आपको डिटेल्स मिलेंगी कि इस साल कौन-कौन से कोर्सेज के लिए क्या वो एलिजिबिलिटी रख रहे हैं, कौन सा डोमेन वो मांग रहे हैं। तो अब अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेरी है कि सर हमें कौन से डोमेन के लिए अप्लाई करना है, तो सबसे पहले तो आपको शॉर्टलिस्ट करने हैं वो कोर्सेज जिनके अंदर आप अप्लाई करना चाहते हो। जब आप एक बार शॉर्टलिस्ट कर लो और TISS की नोटिफिकेशन आ जाए तो आपको फिर उन कोर्सेज के डोमेन के लिए प्रिपेयर करना होगा और उन डोमेन को आपको CUET PG के अंदर अप्लाई करना होगा। उसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा उसके बेसिस पे आपको TISS कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने कंप्लीट डिस्कशन कर लिया CUET PG के बारे में। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करना, सारे के सारे TISS एस्पिरेंट्स के साथ जरूर शेयर करना। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर सकते हो, आप हमें whatsapp या ईमेल कर सकते हो। प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना, हम इंस्टाग्राम पे डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। और अगर आपको हमारे Pendrive course, क्रैश कोर्स या किसी लाइव बैच में एनरोल करना है तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Studybuzz dot co dot in, यहाँ जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। So thanks a lot, all the best, God bless you.